अरे आ गए आप लोग। जॉन विक 4 देखी क्या? क्योंकि अगर नहीं देखी है ना तो इसमें स्पॉयलर्स होंगे। जॉन विक चैप्टर 4 को रिलीज हुए ऑलमोस्ट 5 दिन निकल चुके हैं और मुझे पता है कि बहुत सारे लोग वहाँ पे थिएटर्स में लगी भी नहीं है, तो वो दूसरे शहर में जाके देखने की कोशिश कर रहे थे। तो इसीलिए मैंने सोचा कि इसके एंडिंग एक्सप्लेन्ड और स्पॉयलर्स वाली चीज़ों को थोड़ा सा टाइम होल्ड करके रखते हैं, क्योंकि अपन लिटरली मूवी के एंडिंग के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि मूवी में बहुत सारे धमाके थे भाई। हर एंडिंग एक्सप्लेन्ड वीडियो की तरह स्टार्ट करते हैं कि आखिरकार हुआ क्या। तो John Wick चैप्टर 4 बेसिकली सारी की सारी मूवीज का कंटिन्यूएशन और कंक्लूजन है। बेसिकली होता कुछ नहीं है, जितना भी जो कुछ भी जॉन विक करता है तो उस वजह से हाई टेबल जो है वो मार्की नाम के एक बंदे को अपॉइंट करती है जॉन विक के काम डालने के लिए। एंड हमारे जॉन विक भैया ये और कूल बोल करके उसके पीछे पड़ जाते हैं, लेकिन फिर उनको रियलाइज होता है कि भाई कितने लोगों को मारोगे। हाई टेबल और कुछ नहीं बल्कि हाइड्रा का एक सिर है जिसमें अगर वो एक को मारेंगे तो उसकी जगह कोई और ले लेगा, और ऐसे तो मतलब कोई एंड he नहीं है इस पूरी चीज का। तो फिर वो डिसाइड करते हैं कि एक ओल्ड रिचुअल को अपनाया जाए जिसमें वो डुएल ऑफ डेथ वाला सीन करते हैं। मतलब वो एक डुएल में मार्की को चैलेंज करते हैं जिसके हिसाब से अगर वो खुद जीत गए तो फिर हाई टेबल उनके पीछे नहीं आएगी। और जब वो 220 सीढ़ियां चढ़ने की बात आती है और जॉन विक नीचे गिर जाता है तो फिर केन आता है, उसकी मदद करता है और वो दोनों मिल के उन सारे गुंडों को मारते हैं और सीढ़ियां चढ़ते हैं। अब इसमें भी देखो एक्चुअली केन का वेस्टेड इंटरेस्ट था, क्योंकि अगर जॉन विक सनराइज के टाइम तक वहां नहीं पहुंचता, उन दोनों का वो डुएल ऑफ डेथ नहीं होता, तो फिर केन अपनी बेटी को कभी भी छुड़ा पाता ही नहीं ना टेबल के हैंड से। तो इसी वजह से केन जॉन विक को बहुत ही स्पेसिफिकली बोलता है कि तुमको सीढ़ियां चढ़ के वहां तक पहुंचना जरूरी है जॉन। बट then again इस डुएल ऑफ डेथ में जॉन एक बहुत ही प्यारी सी ट्रिक खेलता है और मार्की अपनी एरोगेंस में आकर कूडी ग्रा का इस्तेमाल करता है। जिन्होंने WWE देखी है उनको पता है कि कूडी ग्रा क्या है। वो गन लेता है, जॉन विक के खोपड़े पे लगाकर उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन फिर उसको रियलाइज होता है कि जॉन विक ने शूट ही नहीं किया। जॉन विक उठाता है, उसको गोली मार देता है, मार्की की डेथ हो जाती है। जॉन विक अपने आप को हाई टेबल से फ्री कर लेता है और केन भी अपनी बेटी को हाई टेबल से छुड़ा लेता है। सबका भला हो गया। लेकिन फिर हमको पता लगता है कि जॉन विक की एक्चुअली डेथ हो चुकी है। तो ये हुआ कैसे? सब कुछ तो अच्छा जा रहा था। एंड वो जो पूरा मोमेंट है जहां पर हम जॉन विक को चर्च की सीढ़ियों पे बैठा हुआ देखते हैं, तो वहां पर हमको लगता है कि जॉन विक तो बच चुका है, फिर ये कैसे हुआ? I mean come on, let's be honest, जब आपने उस सीन को देखा होगा तब आपको भी देख के लग रहा होगा कि ये जॉन विक है, ये इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगों से गिरा था 10 मिनट पहले, ये पेरिस की सड़कों पे 1000 गुंडे मार के आ रहा था, इसने 220 सीढ़ियां चढ़ी हैं 100 गुंडों को मारते मारते, इसने टोटल 4 पिक्चर मिलाकर के 440 लोग मारे हैं, 439 टू बी प्रिसाइज। सारा क्रेडिट रेडिट वालों को जाता है। तो देखो, आप, मैं, जॉन विक, जॉन विक को बनाने वाले, हर कोई इस बात को जानता है कि जॉन विक मरा नहीं है और ये सब कुछ हमको चुकंदर बनाने की कोशिश करी जा रही है सिर्फ और सिर्फ इसीलिए ताकि कुछ समय के लिए लोग शांति से बैठ जाएं बस। लेकिन इसके पीछे के लॉजिक और थ्योरी को समझने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार ऐसा हुआ तो हुआ क्यों। तो सबसे पहली हिंट हमको उस बोट वाले सीन में मिलती है जहां पर जॉन विंस्टन और किंग के साथ जा रहा होता है, और जब ये ग्रेव स्टोन्स के बारे में डिस्कस करते हैं तो जॉन कहता है कि मुझे अपने टूमस्टोन पे अ लविंग हस्बैंड लिखवाना है। एंड आखिर वाले सीन में भी उसकी ग्रेव स्टोन पे यही लिखा होता है, अ लविंग हस्बैंड। तो देखो वैसे तो इस वाले सीन में कुछ है नहीं, लेकिन अगर आप टेक्निकली सोचने पे जाते हो तो जॉन मरने से पहले विंस्टन से कहता है कि मुझे घर जाना है, लेकिन थोड़ा ज्यादा हो गया। बेसिकली मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि और कुछ भी नहीं बल्कि जॉन और विंस्टन का पूरा का पूरा प्लान था जो उन्होंने रचा था ताकि जॉन को हाई टेबल वाले परेशान ना करे। I agree कि जॉन ने डुअल ऑफ डेथ को जीत करके हाई टेबल से अपना पीछा छुड़वा लिया था, लेकिन उसने हाई टेबल से अपना पीछा छुड़वाया था कि हाई टेबल वाले उसको मारने नहीं आएंगे। इस बात की कोई भी गारंटी नहीं है कि हाई टेबल वाले उसको केन की तरह अपना असासिन बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। हो सकता है कि हाई टेबल को कल को कोई बहुत बड़ा टारगेट असासिनेट करवाना हो तो एक बार फिर से जॉन के पीछे पड़ जाएंगे कि तू भाई हमारा काम कर, नहीं तो हम तेरे कुत्ते को मार देंगे, फलाने को मार देंगे, तेरी गाड़ी उड़ा देंगे, तेरा घर उड़ा देंगे। तो ऐसे में जॉन एक बार फिर से फंस के रह जाएगा। तो इसी वजह से उसने अपनी मौत का ढोंग रचा हो ताकि वो अपनी शांति से जिंदगी बिता सके। और अगर आप इस ग्रेवयार्ड वाले सीन को थोड़ा भी ध्यान से देखते हो तो किंग और विंस्टन आपस में बात करते हैं और वो डिस्कस करते हैं कि क्या जॉन हेवन में है या हेल में, तो वो मुस्कुरा कर जवाब देते हैं कि who knows. फिर इसके बाद एक बहुत ही स्मार्ट कट होता है जिसमें हमको डॉग दिखाया जाता है और डॉग किसी को देख रहा है, हमको दिखाया नहीं जाता है कि वो किसको देख रहा है। अब मुझे पता है कि आप लोग सोच रहे हो कि तो बहुत ही ज्यादा सोच ले रहा है, लेकिन इस बारे में इस मूवी के डायरेक्टर से एक्चुअली पूछा गया है तो डायरेक्टर ने कहा कि उस सीन को हम लोगों ने इंटेंशनली वहां पर प्लेस किया गया था। एक्चुअली इस मूवी की दो एंडिंग्स फिल्म करी गई थी और उन दोनों एंडिंग्स को टेस्ट ऑडियंस को दिखाया गया था और इस वाली एंडिंग को ज्यादा बेटर रिस्पॉन्स मिला गया जिसमें डॉग ने एक ऐसे कहीं पर भी देखा तो टेस्ट ऑडियंस को ये वाला रिस्पॉन्स पसंद आया तो उन लोगों ने इस वाली एंडिंग को उठाकर रख दिया गया। जो दूसरी एंडिंग थी वो थोड़ी और ज्यादा मिस्टीरियस थी, लेकिन उसको इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला तो उन्होंने उस वाली एंडिंग को नहीं रखा। तो देखो, जैसा मैंने पहले भी कहा कि हम सब लोग जानते हैं कि जॉन एक्चुअली में मरा नहीं है। ये सब कुछ सिर्फ इसीलिए किया गया है कि अगर ये लोग डिसाइड करते हैं कि जॉन विक को आगे वापस नहीं लेकर आना है तो भी लोगों को एक सॉर्ट ऑफ क्लोजर मिल जाए। और ना अल्टीमेटली चीजें डिपेंड करने वाली थी जॉन विक चैप्टर 4 के बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस पे, जो कि बहुत ज्यादा तगड़ा है। इसने सिर्फ और सिर्फ अपने ओपनिंग वीकेंड में 137 मिलियन कमाए हैं, जो कि किसी भी जॉन विक मूवी या एक्शन मूवी के लिए बहुत ज्यादा है। तो चैप्टर 5 कहीं नहीं जाने वाला। एक्चुअली इस मूवी के डायरेक्टर चैड स्टालिंस्की ने इस बात को कंफर्म करा है कि जॉन विक चैप्टर 4 और 5 को वो बैक टू बैक शूट करना चाहते थे, लेकिन ऐसे में प्रोडक्शन की जो कॉस्ट थी वो बहुत ज्यादा हाई होने लगी थी, तो इसीलिए उन्होंने जो पूरा बजट था उसको चैप्टर 4 में शिफ्ट करने का फैसला किया और चैप्टर 4 को एक हाई स्केल मूवी बनाने का डिसाइड किया, which actually was a very good decision। आप सही मायनों में चैड है सर। और सिंस अब चैप्टर 4 खत्म हो चुका है तो उन्होंने और कियानू रीव्स ने डिसाइड किया है कि वो चैप्टर 5 बनाने से पहले कुछ अच्छा खासा टाइम लेना चाहते हैं। मीनवाइल चैड स्टालिंस्की अपने दूसरे प्रोजेक्ट पे काम करेंगे जिसका नाम है गोस्ट ऑफ सुशिमा। अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो Ghost of Tsushima basically Sony PlayStation का एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर गेम है और नहीं ये कोई भूत प्रेत की कहानी नहीं होने वाली। ये पीरियड मतलब पुराने टाइम में सेट जापान के एक छोटे से आइलैंड सुशिमा की कहानी होगी। एंड जॉन विक की तरह ये भी एक अंडरडॉग रिवेंज स्टोरी होने वाली है जिन सकाई की, जिसके आइलैंड पे मंगोल्स अटैक कर देते हैं और इसकी पूरी क्लैन का सफाया करने के बाद जब ये अकेला बचता है तो किस तरह ये फाइट बैक करता है उन लोगों से। भाई गोस्ट ऑफ सुशिमा जिन लोगों ने खेला है उनको पता है कि क्या इमोशनल स्टोरी है। मैंने मोहित वर्स पे शायद ये पूरी तरह से खेल रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो इसको लाइव स्ट्रीम करा था मैंने पूरा का पूरा वहां पे। क्या दिन थे वो। प्लस अगर इसको चैड स्टालिंस्की डायरेक्ट करेंगे तो उनके डायरेक्शन में ये वाला एक्शन देखने में अलग ही लेवल की फीलिंग आएगी। लेकिन लायंस गेट वालों ने इस बात को भी कंफर्म कर दिया कि as soon as Chad Stahelski वहां से फ्री होते हैं, मतलब गोस्ट ऑफ सुशिमा से फ्री होते हैं, तो वो जॉन विक के चैप्टर 5 पे काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो मतलब गोस्ट ऑफ सुशिमा खत्म होते ही हमको जॉन विक का चैप्टर 5 देखने को मिलेगा। And let's be honest, John Wick की डेथ हमको इस तरह से तो नहीं दिखाई जा सकती यार। अब जॉन विक की मौत एक end game level type event होगा भाई, जिसमें सब के सब लोग टुगेदर आएंगे। लेकिन आपको ऐसे चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि लायंस गेट वालों ने आपको जॉन विक के यूनिवर्स में रखने की बहुत लंबी चौड़ी प्लानिंग जमा रखी है। क्योंकि आपको दो चीजें हैं, इसकी दो स्पिन ऑफ चीजें हैं जो प्लान करी गई हैं। सबसे पहले आने वाली एक कॉन्टिनेंटल नाम की एक सीरीज जो जॉन विक के यूनिवर्स में सेट होगी और ये बात करेगी जो कॉन्टिनेंटल के होटल्स बने हुए पूरे दुनिया जमाने में। सबसे पहले तो हमारे विंस्टन भाई साहब का ही है न्यूयॉर्क कॉन्टिनेंटल, जिसको वो इस मूवी के एंड में रिकंस्ट्रक्ट करवा लेते हैं हाई टेबल के पैसे से, और वो जॉन विक के यूनिवर्स को और भी ज्यादा एक्सपैंड करना स्टार्ट करेगा। फिर इसके बाद आने वाली है बैलरीना की एक मूवी जिसमें हमें एना डी आर्मास देखने को मिलेंगी और उसमें जॉन विक की अपीयरेंस कंफर्म कर दी गई है। And in case you guys are wondering, तो वो बेसिकली जॉन विक पार्ट 3 और पार्ट 4 के बीच में सेट होने वाली है, मतलब पार्ट 4 का प्रीक्वल होगा वो। एंड प्रोबेबली इस मूवी का जो पोस्ट क्रेडिट सीन है वो भी इन्हीं स्पिन ऑफ्स में जाकर कहीं कनेक्ट होता है, जिसमें हम अकीरा को देखते हैं जो कि पेरिस तक पहुंच चुकी है डॉनी येन को असासिनेट करने के लिए या फिर उसकी बेटी को असासिनेट करने के लिए। वो एक हुडी वुडी पहन के आई हुई है, चक्कू खोलती है और वहीं पर वो सीन कट हो जाता है। एंड I am thinking कि क्योंकि बैलरीना एक प्रीक्वल है तो वो जॉन विक की आगे की कहानी तो हमको दिखाने से रही, तो इसीलिए इसके आगे की कहानी शायद हमको कॉन्टिनेंटल में देखने को मिल सकती है, जो 90 मिनट्स के 3 एपिसोड की लिमिटेड सीरीज है और वो इसी साल के एंड में हमें देखने को मिल जाएगी। और रही बात बैलरीना की, तो उसको अगले साल की टारगेट विंडो दी जा रही है, मतलब 2024 में वो रिलीज होगी। तो कुल मिला के मैं बस इतना ही बोलना चाहता हूं कि जॉन विक चैप्टर 4 की एंडिंग अगर आप देखते हो तो आपको देखने में कुछ भी नहीं मिलता, लेकिन ध्यान से देखने पर क्लूज बहुत सारे हैं और ये आगे बहुत सारी चीजों को सेटअप कर देती है। सबसे पहले तो हमको ये समझ में आ जाता है कि जॉन विक मर के भी जिंदा है। चैप्टर 4 के बाद चैप्टर 5 आगे प्लान्ड है, लेकिन इसको आने में अभी टाइम लगेगा। इसके बाद इसके 2 स्पिन ऑफ आने वाले हैं और जॉन विक हमको बहुत ही जल्दी बैलरीना में देखने को मिल जाएगा। और अगर आप चैड स्टालिंस्की के डायरेक्शन का इंतजार नहीं कर सकते तो चिंता मत करो, आपकी वो प्यास गोस्ट ऑफ सुशिमा बहुत ही जल्दी बुझा देगी। विद that being said, हम लोग इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करेंगे। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और इस मूवी की एंडिंग के बारे में आपका क्या ख्याल है मुझे कमेंट्स बताना मत भूलना। और हाँ, सब्सक्राइब करना तो भूल से ही गए हो तो वो भी कर दिया करो गलती से। तो जाने से पहले comicverse से मैं हूं मोहित और आप सभी लोग एज ऑलवेज कीपिंग ऑसम।
तो दोस्तों ये मेरा भतीजा है, दरअसल ये भी नल्ला और बेरोजगार है, इसके पास भी कोई रोजगार नहीं है। बता भाई क्या चक्कर है, क्या चाहिए तुझे?
मैं बड़े होके सुपर हीरो बनना चाहता हूँ, दुनिया की रक्षा करना चाहता हूँ।
बड़े होके सुपर हीरो बनना चाहता है?